नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका बिहार समाचार में तो चलिए बिहार की 10 प्रमुक बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं तो खबरों की यह रूख करने से पहले एक नजर हिडलाइन्स पर बिहार में पंचायत चुनाव से पहले मुख्या और सरपंच को लगा बड़ा जटका बिहार में इस दिन से कक्षा एक से आठवी तक के स्कूल खोलने की तैयारी सरकार ने दिये संकेत तिजस्वी का कॉल जाते ही पटना डियम ने दिया पर्मिसन गर्दनी बाग में धरना पर बैठेंगे सिक्चक अभ्यार्थी बिहार के इस्टिट वेंडर्स की चमकेगी किस्मत डिप्टी सीम ने कहा कि स्वनिधी योजना से सब को दिये जाएंगे 10-10 हजार रुपईये पटना के क्रेडिट कार्ड यूजर्स को लग गया चुना जेब में कार्ड होने के बावजूद हजारों की चपत बिहार सरकार कुरोना वेक्सिन लगाने में भेदभाव कर रही है आयमे ने लगाया गंभीर आरोप परिक्षा में नकल करते पकड़े गए तो जुर्माने के साथ जेल भी जाना पड़ सकता है बिहार बोड ने कदाचार पर लिया कड़ा फैसला बेल्टरान से ट्रेंड अभ्यार्थियों को मौका देगी सरकार डिप्टी सीम तारकिसोर प्रसाद ने दिया निर्देश जीविका दीदी पर निती सरकार महरबान अब तलाब के रखरकाव और मचली पालन की जिमेतारी देगी बरोनी एंटी पीसी में बवाल ग्रामेनों ने अधिकारियों को बंधक बनाया बंध हो सकता है प्लांट अब खबरे विस्तार से बिहार में पंचाय चुनाव के एलान से पहले राज में मुक्या और सरपंच को बड़ा जटका लगा है राज आयोग ने मद्दान केंद्रों की सूची बनाने को लेकर अधिसूचना जारी की है अधिसूचना में कहा गया है कि सभी मद्दान केंद्र की सूची और निरिक्षन करने की जिम्मा प्रकंड विकास पता अधिकारी को होगा मद्दान केंद्रों का फाइनल लिष्ट आयोक के समती से ही प्रकासित किया जा सकता है राज निर्वाचन आयोक की ओर से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक बिहार में अप्रेल और मैं में पंचाय चुनाव हो सकता है चुनाव से पहले सभी जीले में अधिकरित अधिकारियों को मद्दान केंद्र का जाज़ा लेना है अधिकारी मद्दान केंद्र की लिष्ट जीला निर्वाचन बदाधिकारी को सौपेंगे जिसे आयोक की समती से प्रकासित किया जा सकता है नोटिफिकेशन में बताया गया है कि वर्तमान मुख्या के घर से 100 मिटर की दूरी पर केंदर नहीं बनाया जा सकता है ऐसा होने पर अधिकरित अधिकारी जिम्मेदार होंगे बिहार में होली के बाद कभी भी पंचायत इलेक्सन का एलान किया जा सकता है वहीं बिहार निर्वाचन आयोक की निर्देश के बाद सुबे के सभी 8387 ग्राम पंचायतों में मद्दाता सुची के ड्राफ्ट का प्रकासन मंगलवार को कर दिया जाएगा कुरोना संकट के कारण बिहार में बंद चल रहे कक्षा एक से आठ तक के इसकूल इस माह के अंत तक खुल सकते हैं इसको लेकर 25 जनवरी को मुझ की सचीव की अध्यक्चता में क्राइसिस मेनेजमेंट ग्रूप की बैठक होगी बता दे की 4 जनवरी से क्लास 9 से 12 तक की कक्षाएं संचालित हो रही है जिनमें 50 पर 30 में से 20 से 30 पर 30 बच्चों की उपस्दिती देखी जा रही है ऐसे में अब उसी पैटर्न पर पहली से 8 कक्षा तक के बच्चों की भी पढ़ाई सुरू हो इस पर जल्द फैसला होगा इस बारे में सिक्षा विवाग से मिली जानकारी के अनुसार सरकार इस महने के अंत तक कक्षा 1 से 8 तक के लिए इसकूल खोले जाने का सरकार फैसला ले सकती है उमीद की जारी है कि गंतंत्र दिवस के अगले दिन 27 जन्वरी से बच्चों को इसकूल जाने की अनुमती मिल सकती है इसके लिए कई तरह की सर्तों का पालन अनिवार्ज होगा बच्चों को इसकूल में प्रवेश अभिभावकों की सहमती पर ही मिलेगी क्राइसिस मेनेजमेंट ग्रूप की बैठक में इन सर्तों के बारे में विचार विमर्स होने वाला है बोर तलब है कि 4 जन्वरी से 9 से 12 तक के इसकूल खोले जाने के बाद कई जीलों में सिक्चकों और छात्रों के कुरोना पोजिडिप पाया जाने की खबरे भी आई थी नियुक्ति को लेकर प्रदर्शन कर रहे सिक्चक अभ्यार्थियों को पटना की जिलादीकारी चंद्रसेखर सिंग ने गर्दनी बाग में धरना पर बैठने का परमिसन दे दिया है निता प्रतिपक्च तेजस्वी आदव का कॉल जाने के बाद पटना डियम ने यहाँ अनुमती दी है पटना इको पार्क में धरना दे रहे सिक्चक अभ्यार्थियों से मिलने पहुचे तेजस्वी आदव ने ये भी कहा था कि अगर सरकार इन केंडिडेट्स को प्रदर्शन करने नहीं देती है तो मजबूरन उन्हें भी इस ठंड में एको पार्क में बैठना पड़ेगा और वो भी इस अंदोलन में सामिल हो जाएंगे पटना की जिलादिकारी चंदरसेकर सिंग की ओर से गर्दनी बाग में धरना पर बैठने का परिमिसन मिलने के बाद तेजस्वी आदव सिक्चक अभ्यार्थियों के साथ पैदल ही गर्दनी बाग धरना अस्तल पर निकल गये तेजस्वी के साथ साथ उनके पीछे हजारों की संख्या में सिक्चक अभ्यार्थी भी चल रहे थे जो सरकार के खिलाप नारेबाजी कर रहे थे और अपने मांगों को पूरी करनी के अपिल राज सरकार से कर रहे थे दरसल सिक्षक बहाली में देरी के खिलाप राजभर के अभ्यार्थी अंदोलन पर हैं उन्होंने पटना के गर्दनी बाग में धरना देना शुरू किया था लेकिन मंगलवार की साम पुलिस ने उन्हें वहां से खदेर दिया था इसके बाद बुधवार को अभ्यार्थी फिर से गर्दनी बाग दरनास्थल पर पहुंचे तो एक बार फिर से पुलिस ने उन्हें खदेर दिया पुलिस से बचकर भागे सेकडो सिक्षक अभ्यार्थी पटना के इको पार्क पहुंच गए इसके बाद उन्होंने अपने पर ताना साही का आरोप लगाते हुए कहा कि लोकतंत्र में सांतेपूर्ण प्रदर्शन का अधिकार मिला हुआ है लेकिन नितिश सरकार लाठी गोली चलवा रही है। इस योजना के तहर ठेले खुमचे वाले 10,000 रुपे तक का कर्ज ले सकते हैं। किनारे ठेले पर दुकान लगाने वाले अपनी रोजी रोटी कमा सकते हैं। उन्हें घर परिवार चलाने में आसानी होगी। उन्होंने काया कि चुकी बिहार में उनके पास नगर विकास एवंग आवास विभाग भी है। इसलिए वहाँ इस कारियक के लिए प्रेतनिसिल भी है। आल के दिनों में साइबर क्राइम के मामलों में बेताहसा ब्रिधी हुई है। पट्णा के एक प्राइवेट बैंक के ग्रहकों को एक साथ चुना लगा है। सबी को कॉल कर खाता खुलवाने के लिए कहा गया। फिर कुछ दिन बाद ग्राहकों को क्रेडिट कार्ट डिया गया। एक नीजी कमपनी में काम करने वाले सक्स के मुताबिक बीते दस जन्वरी को क्रेडिट कार्ट उन्हें बैंक की तरब से दिया गया। और musste 16 जन्वरी को उनके खाते से 29,000 रुपे ट्रांसफर कर दिये गए इसी तरह दूसरे ग्रहाक का कहना है कि उनके खाते में लगभग 40,000 निकाल लिये गए उन्हें 9 जनवरी को क्रेडिट कार्ड दिया गया था बिहार में कोरोना टिकाकरन कायरकरम के बीच राज सरकार पर इंडियन मेडिकल एसोसियेशन यानी IMA ने गंभीर आरोप लगाया है IMA का आरोप है कि बिहार सरकार कोरोना वाइरस में भिदभाव की निती अपना रही है मंगलवार को IMA बिहार के पदाधिकारियों की आपात बैठक के राष्टिय अध्यक्ष डॉक्टर सहजाद प्रसाद सिंग के अध्यक्षता में हुई बैठक में IMA के सदस्यों ने स्वास्त विभाग पर कोरोना टिका करन में सरकारी और नीजी स्वास्त कर्मियों के बीच बेदभाव किये जाने का आरूप लगाया है IMA का कहना है कि कुरोना के हाल में स्वास्त मंत्री और प्रधान सचीव की अपील पर IMA ने बिहार में राज के सभी क्लिनिक और नर्सिंग होम को नियमित रूप से खुलने का फैसला किया लेकिन जब ठीका देने की बारी आये तो केवल सरकारी और निवनित प्राइवेट क्लिनिक को ही प्राथमिक्ता दी जा रही है जो सरासर गलत है IMA की बैटक में पार शुत्री मांगो के प्रस्ताव को भी पारित किया गया है IMA ने 28 जुलाई 2020 को स्वास्त विभाग के अपर सचीव कोसल किसोर की तरब से जारी आदेश को निरस्त करने की मांग की है बिहार में कदाचार मुक्त परिक्षाएं हो पाए इसके लिए बिहार बोड ने अब सक्त कदम उठा लिया है बिहार बोड की परिक्षा में नकल करने मालों को जुर्माना और जेल दोनों की सजा जेलनी पर सकती है बिहार बोड ने तै किया है कि अगर परिक्षा में कोई चात्र नकल करते पकड़ा गया तो उसे 2000 का जुर्माना या फिर 6 मैने की जेल हो सकती है जुर्माने के साथ-साथ जेल की भी सजा दी जा सकती है बिहार बोड ने Intermediate 2021 की परिक्षा को लेकर यहाँ गाइडलाइन जारी की है बोड ने इसके लिए बिहार परिक्षा संचालन अधिनियम 1981 के प्रवाधानों को लागू करने का फैसला किया है सभी केंद्रों में इस समंध में दिशा निर्देस भेजने की तैयारी हो रही है सभी परिक्षा केंद्रों पर दंडाधिकारी की भी तैनाती की जाएगी साथ-साथ पुलिस बल भी तैनात रहेंगे बेल्टरान से ट्रेंड कम्प्यूटर ओपरेटरों को राज सरकार जल्दी एडजस्ट करेगी बेल्टरान के पैनल में सुचीबद डाटा एंट्री ओपरेटरों ने आज बिहार के डिप्टी सियम तारकिसोर प्रसाद से मुलाकात की थी डाटा एंट्री ओपरेटर ने डिप्टी सियम को बताया कि बेल्टरान के पैनल में सुचीबद होने के बावजूद उनकी नियुक्ती नहीं की जा रही है डिप्टी सियम ने इस मामले में ततकाल राजसोव एवंग भूमी सुधार विभाग के अपर मुख सचीव से बात की है और इस दिशा में आवश्चक करवाई करने का निर्देश दिया है दरसल उपमिक मंत्री तारकिसोर प्रसाद अपने पांच देशरतन मार्ग आवास पर जनता के दरबार कारिकरम में मौजूद थे इसी दोरान कई जीलों से आये डाटा इंट्री ओपरेटर ने उनसे मुलाकात करने पहुशे उन्होंने डिप्टी सीम से गोहार लगाए कि राजसुव एवंग भूमी सुधार विभाग के अंतरगत कम्प्यूटर ओपरेटरों के नियुक्ति के लिए प्रक्रिया जारी है लेकिन वेल्ट्रॉन के सुचिबद ओपरेटरों के नियुक्ति नहीं दी जारी है वेल्ट्रॉन के सुचिबद पैनल में अभ्यार्थियों के कूल संख्या 7,311 है जबकि राजसुव एवंग भूमी सिधार विभाग में 3,738 कम्प्यूटर ओपरेटरों के बहाली की जारी है तीस सरकार ने सरकारी स्कुलों के चात्र चात्राओं के लिए फुसाग बनाने का जिम्मा जिविका दिदियों को दिया है मंगलवार को केबिनेट ने इस फैसले पर मुहर लगाए थी और अब राज सरकार जीविका दिदियों के हवाले तलाबों के रखरकाओ का जिम्मा देने जा रही है जीविका दिदियों को तलाब के रखरकाओ के साथ साथ मचली पालन की भी ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि उनके लिए आयका सुरोत बना रहे जिविका दीदियों के हवाले यहां नई जिम्मेदारी देनी की तैयारी ग्रामिन विकास विभाग में शुरू कर दी है विभाग के ब्रधान सचीव अर्विंद कुमार चौधरी ने कहा है कि ऐसे तलाब जिनकी बंदोबस्ति होती है उन्हें छोड़कर अइन तलाबों के रखरकाओ का जिम्मा जिविका दीदियों को दिया जाना है बेगु सराई के बरोने इस्थित थर्मल पावर इस्टेशन में जमकर बवाल होने की खबर है एक संग्वीदा मजदूर की मौत के बाद ग्रामिनों ने पावर प्लांट की घिरावंदी कर दी है और प्लांट के अधिकारियों समेत CISF के सुरक्षा कर्मियों को बंदग बना लिया है आक्रोसित ग्रामिन मजदूर के परिजनों के लिए मौवजी की मांग कर रहे हैं इस घटना के बाद NTPC ने पावर प्लांट को अस्थाई रुप से बंद करने की बात कही है तो आज की सुरक्षियों में बस इतना ही बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बने रहे हमारे साथ और साथ ही साथ अपने दोस्तों रिष्टेदारों में सेर जरूर करें धन्यवाद